हेलो फ्रेंड्स आज किस वीडिए में हम लोग बात करने वाले हैं बहुत सारे अलगे तरह के कुरसियों के नाम हिंदी और इंग्लिज में तो चली शुरू करते हैं इसे कहते हैं स्टडी चेयर स्टडी चेयर मतलब होता है पढ़ने की कुरसी इसे कहते हैं केन चेयर मतलब होता है केन वाली कुरसी इसे कहते हैं फॉल्डिंग चेयर मतलब होता है मुडने वाली कुरसी इसे कहते हैं रॉकिंग चेयर मतलब होता है दोलन कुरसी इसे कहते है इजी चेयर मतलब होता है आराम कुरसी इसे कते हैं आर्म चेर, आर्म चेर मतलब होता है बाहदार कुरसी इसे कते हैं बीन बैक चेर, बीन बैक चेर मतलब होता है बीन बैक कुरसी इसे कते हैं विंग चेर, विंग चेर मतलब होता है विंग वाली कुरसी इसे कहते है हाई चेर हाई चेर मतलब होता है उची वाली कुरसी इसे कहते है लव सीट लव सीट मतलब होता है आरामता है कुरसी इसे कहते है रिकलाइनर रिकलाइनर मतलब होता है जुगने वाली कुरसी इसे कहते हैं वीलचेयर, वीलचेयर मतलब होता है पहियदार कुरसी इसे कहते हैं ओफिस चेयर, ओफिस चेयर मतलब होता है ओफिस कुरसी इसे कहते हैं बाउलचेयर, बाउलचेयर मतलब होता है कटोरी वाली कुरसी इसे कहते है पूस चेर, पूस चेर मतलब होता है बच्चा गाड़ी इसे कहते है टूलिप चेर, टूलिप चेर मतलब होता है टूलिप कुरसी इसे कहते है हैमोग चेर, हैमोग चेर मतलब होता है जूले वाली कुरसी इसे करते हैं कड़लर चेर कड़लर चेर मतलब होता है कड़लर कुर्सी इसे करते है वेटिंग चेर मतलब होता है परतिच्छा वाली कुर्सी